नमस्कार मैं हूँ प्रियांशु मिश्रा और आप देख रहे हैं आई इंडिया यूपी सरकार के मुखिया योगी आदितनाद लगबग हर मंच से जीरो टॉलरंस यानि सब के लिए समान बरताओं का दावा करते हैं वहीं दूसरी और लगबग हर रोज यूपी के किसी ना किसी कोने से ऐसी खबरे सामने आ रही हैं जो बताती हैं कि इन दिनों भाजपाई जनप्रत्मिदियों के सिर पर सत्ता का नशा हावी हो रहा है ताजा मामला यूपी के जहांसी जिले का है यहां के एक भाजपा विधायक के बेटे ने सरयाम दबंगई की सारी सीमाएं पार कर दी इसके बाद जब पुलिस उसे थाने लेकर पहुची तो विधायक पुत्र में थाने में खड़े होकर पुलिस कर्मियों पर भी गालियों की बहुचार कर दो सबसे बड़ी बात या है कि गालिया खाने के बाद भी पुलिस ने विधायक पुत्र पर केस दर्ज करने के बजाए समझोता कर लिया यूपी पुलिस द्वारा सत्ता के आगे नतमस्तक होने के इस मामले का वीडियो वाइरल होने के बाद पुलिस की जमकर किरकरी हो रही है हाना कि आइंडिया इस वाइरल वीडियो की पुष्टी नहीं करता है आईए आपको बताते हैं कि मामला क्या है दरसल जासी जिले के गराउठा विधानसभा छेतर से जवाहलाल राजपूद भाजपा के विधायक है। पुलिस को भी दी। पुलिस मौके पर पहुचकर विधायक के पुत्र को अपने साथ ठाने ले आई। ठाने में विधायक पुत्र में सत्ता के नशे का जो रूप दिखाया आईए उसका वीडियो भी आपको दिखाते हैं। शिक्षा के श्वेतर में जनपत का अग्रिनी संस्थान, विध्यानिकेतन फार्मसी एवन विध्यानिकेतन जिगरी कॉलेज, कुतुबनगर, सीतापुर, सत्त दो हजार तेज़ चौबिस के लिए डी फार्मा एवन बिये में प्रवेश के लिए शीग रिसम पर करें। सत्त दो हजार बाइस तेज़ में डी फार्मा का रहा उतकरष्ट परिक्षाफल। सभी 90 प्रतिज़ शात्र शात्राएं प्रथम श्रेडी में हुए उत्तीन। खबर आपकी नजर हमारी देखते रहे आई इंडिया।